नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Gk tracker पे। देखिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम बात करेंगे जो हमारी एक सीरीज़ है टॉप जीके एमसीक्यू सीरीज़, और इस सीरीज़ की आज हम 176वीं क्लास यहां पर कवर करेंगे। जैसा आप जानते हैं, इस सीरीज़ में आपको जीके के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहां पर देखने को मिलते हैं। इन क्वेश्चंस को हम उसी लैंग्वेज में जैसे ये एग्जाम में आते हैं उन्हीं ऑप्शंस के साथ एक्स्ट्रा फैक्ट के माध्यम से कवर करते हैं, जिससे आपके जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस हैं वो भी सॉल्व हो सकें और एक्स्ट्रा फैक्ट के माध्यम से आपका रिवीजन भी यहाँ पर चल सके। अगर आपने इस सीरीज़ की पिछली क्लासेस को नहीं देखा है तो आप उनको प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 338 किससे संबंधित है? कई बार हमने इसको कवर किया है, संविधान की डिटेल वाली सीरीज में भी इस टॉपिक को क्लियर किया था। जो आर्टिकल 338 है, इसके तीन इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं। एक आर्टिकल 338, एक आर्टिकल 338 का क पार्ट है और एक आर्टिकल 338 का ख पार्ट है। जो 338 है वो अनुसूचित जाति से संबंधित है, यानी एससी से जुड़ा हुआ है। जो अनुसूचित जनजातीय आयोग है वो आपके आर्टिकल 338 क से जुड़ा है, यानी एसटी आयोग से जुड़ा हुआ है। और जो आर्टिकल 338 ख है वह पिछड़ा वर्ग आयोग से जुड़ा हुआ है, यानी ये आपके ओबीसी आयोग से जुड़ा हुआ है। तो आपको पूछा गया है 338 के बारे में, तो आप सीधा टिक कर देंगे अनुसूचित जाति आयोग। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। सीधा क्वेश्चन आता है, इनमें से कौन सा आर्टिकल अनुसूचित जाति आयोग से संबंधित है, तो आप 338 कहेंगे। जनजातीय आयोग से संबंधित है तो 338 क कहेंगे, और पिछड़ा वर्ग आयोग से कौन सा है 338 ख कहेंगे। संविधान वाली सीरीज में इनके गठन को लेकर, इनके संवैधानिक दर्जे को लेकर के हमने डिटेल में बात करी है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी समिति चुनाव सुधारों से संबंधित है? तो चुनाव सुधारों से संबंधित जो समिति रही है वो दिनेश गोस्वामी समिति रही है। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर हो जाएगा। दिनेश गोस्वामी समिति का गठन कब किया गया था? इसका गठन 1990 में किया गया था। चुनाव सुधारों से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट समितियां हैं जिनके बारे में आपके पास सवाल आते हैं। जैसे एक समिति है तारकुंडे समिति, 1974 में ये बनी थी, ये चुनाव सुधार से संबंधित थी। दूसरी समिति है दिनेश गोस्वामी समिति, 1990 में बनी। एक समिति है वोहरा समिति, 1993 में बनी थी, ये भी चुनाव सुधार से संबंधित है। विशेषकर अपराध और राजनीति को किस तरीके से अलग किया जाए, किस तरीके से उनको कम किया जाए अपराध को राजनीति में, उससे संबंधित थी वोहरा समिति। एक समिति है इंद्रजीत गुप्ता समिति, 1998 में आई थी, ये भी चुनावी सुधार से संबंधित है। एक है तनखा समिति 2010 में आई, और एक है जेएस वर्मा समिति जो 2013 में आई है। ठीक है, ये कुछ इंपॉर्टेंट समितियां हैं जो चुनाव सुधार से जुड़ी हुई हैं। संविधान वाली सीरीज में हमने जब भारत में राजनीतिक दलों के बारे में बात करी थी तो उसके अंतर्गत हमने निर्वाचन प्रक्रिया को भी देखा, चुनाव को भी देखा और चुनाव से जुड़े हुई जो समितियां हैं उनको भी बात करी थी। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन भारत का एकमात्र यहूदी वॉइसरॉय था? देखिए, भारत के जितने भी वॉइसरॉय थे सभी के सभी ईसाई थे, क्रिश्चियन थे। एकमात्र यहूदी वॉइसरॉय भारत का कौन था? इसका नाम था लॉर्ड रीडिंग। ऑप्शन बी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, रीडिंग की बात करते हैं, यह 1921 से लेकर 1926 तक भारत का वॉइसरॉय रहा था। ठीक है, क्वेश्चन बनता है कब से कब तक रहा, क्योंकि एकमात्र यहूदी वॉइसरॉय है। ठीक है, अब इस घटना काल के दौरान, इस टाइम पीरियड के दौरान जो जो घटनाएं घटी उन सबके साथ किसका नाम जुड़ा होगा? रीडिंग का नाम जुड़ा होगा। सवाल बहुत सारे बनते हैं इसके कार्यकाल को लेकर के। आपके पास सवाल आता है केरल का जो मोपला विद्रोह था किसके काल में हुआ? पहले क्वेश्चन तो यही आता है, मोपला विद्रोह कब हुआ? ये 1921 में हुआ था, केरल में हुआ था। किसके काल में हुआ? रीडिंग के काल में। दूसरा, चौरा चौरी की जो घटना हुई थी वह इसी के काल में होती है। फरवरी 1922 में वो घटना हुई थी। उस समय वाइसरॉय कौन है? रीडिंग है। इसके अलावा स्वराज पार्टी की स्थापना, स्वराज पार्टी को लेकर भी सवाल बनते हैं, कब होती है उसकी स्थापना? 1923, इसी के शासनकाल में हुई थी। जो काकोरी कांड हुआ था, काकोरी ट्रेन डकैती हुई थी 1925 में, वो भी इसी के शासनकाल में हुई थी। और एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आरएसएस की जो स्थापना हुई 1925 में, वो भी इसी के काल में हुई थी। ठीक है, 1922 में इलाहाबाद में सिविल सेवा परीक्षाओं की शुरुआत हो जाती है भारत में भी, वो 1922 से हुई थी, वो भी इसी के काल में। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट इसका टाइम पीरियड था, काफ़ी इंपॉर्टेंट घटनाएं घटी हैं 1921 से लेकर 26 के बीच में। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न वर्गों में से किसने 1857 के विद्रोह में भाग नहीं लिया था? देखिए, 1857 के विद्रोह में इनमें से किसने भाग नहीं लिया था? 1857 की जो क्रांति थी वो असफल रही थी। उसकी असफलता के कुछ इंपॉर्टेंट कारण माने जाते हैं। पहला कारण जो माना जाता है कि कोई प्रभावी नेता नहीं था। अलग अलग क्षेत्रों में अलग अलग नेता जरूर विरोध कर रहे थे, लेकिन कोई केंद्रीय शक्ति नहीं थी। जो केंद्रीय नेता था, मुगल बादशाह उस समय जो था वो काफी ज्यादा कमजोर था। तो एक कारण ये माना जाता है। दूसरा कारण ये माना जाता है कि जो शिक्षित वर्ग था, जो जमींदार थे, जो पैसे वाले लोग थे, उन्होंने इस आंदोलन का समर्थन नहीं किया था। इसमें ज़्यादातर कौन थे? इस आंदोलन में ज़्यादातर किसान थे, मजदूर थे और जो सैनिक थे वो थे। तो इसमें खेतीहर मजदूर और कृषक, इन दोनों ने भाग लिया। साहूकार, शिक्षित वर्ग, जमींदार या मध्यम वर्ग जो उस समय था, इन्होंने इस आंदोलन में भाग नहीं लिया था। तो 2, 3 और 5 इन्होंने इसमें भाग नहीं लिया। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। और भी कारण माने जाते हैं इस क्रांति के असफल होने का, जैसे सीमित संसाधन। जो इसमें भाग ले रहे थे ज़्यादातर सभी के सभी या तो मजदूर थे, किसान थे, सैनिक थे, तो इनके पास न उतना पैसा था न उतने इनके पास हथियार थे। मध्यम वर्ग, शिक्षित वर्ग, जो अमीर व्यापारी हैं, जमींदार हैं, उन्होंने भाग नहीं लिया और कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने अंग्रेज़ों की मदद करी इसको दबाने में। तो इनका आपने याद रखना है कौन कौन इसमें भाग नहीं लेते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, महात्मा गांधी ने सर्वप्रथम कांग्रेस के किस अधिवेशन में भाग लिया था? देखिए, कांग्रेस की अध्यक्षता महात्मा गांधी ने अपने काल में केवल एक बार करी थी। वो अध्यक्षता इन्होंने 1924 में करी थी। यहां पर अध्यक्षता की बात नहीं कर रहा है, यहां पर पूछा जा रहा है कि सबसे पहले महात्मा गांधी कांग्रेस के किस अधिवेशन में भाग लेते हैं, हिस्सा लेते हैं। सही आंसर हो जाएगा 1901 का कोलकाता अधिवेशन। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। देखिए, 1893 में महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका चले जाते हैं। उसके बाद आप जानते हैं 1915 में वे भारत वापस आते हैं 9 जनवरी को, जिस दिन हम प्रवासी भारतीय दिवस भी मनाते हैं। लेकिन 1915 से पहले उन्होंने भारत की एक और यात्रा करी थी दक्षिण अफ्रीका से। 1901 में वो भारत आए थे। 1901 में जब वो भारत आए तो कोलकाता में उन्होंने कांग्रेस के अधिवेशन में उन्होंने भाग लिया। 1902 में वो वापस दक्षिण अफ्रीका लौट गए थे, ठीक है। तो इस घटना को भी आपने याद रखना है कि कब उन्होंने पहली बार कांग्रेस के अधिवेशन में पार्ट किया था। नेक्स्ट है, किस जैन साधु को अकबर ने जगत गुरु की उपाधि प्रदान करी थी? देखिए, अकबर ने कौन से जैन संत थे या जैन आचार्य थे जिनको जगत गुरु की उपाधि प्रदान करी थी? अकबर ने जगत गुरु की उपाधि हरिविजय सूरी को दी थी। एक प्रसिद्ध जैन धर्माचार्य थे, इनको अकबर ने यह उपाधि दी। आपने याद करना है कि हरिविजय सूरी को कौन सी उपाधि मिली? जगत गुरु की उपाधि। नेक्स्ट है, अशोक के किस शिलालेख में पशु बलि की निंदा करी गई है? देखिए, अशोक के कौन से वाले शिलालेख में पशु बलि की निंदा करी गई है? सही आंसर हो जाएगा उसका जो पहला शिलालेख है। अशोक के हमें कई सारे इंपॉर्टेंट शिलालेख मिले हैं, इनकी संख्या टोटल 14 है। किस शिलालेख में क्या बात कही गई है वो आपसे पूछा जाता है। अशोक के शिलालेखों की खोज करने का जो श्रेय जाता है वो पाद्रेटी फैंतलर को जाता है। पहले तो आपको इस क्वेश्चन को याद करना है। पाद्रेटी फैंतलर ने 1750 में अशोक के शिलालेख की खोज करी थी। हालांकि इसके शिलालेखों को पढ़ने में सफलता किसको मिली थी सबसे पहले? वो जेम्स प्रिंसेप को मिली थी 1837 में। ये दो इंपॉर्टेंट स्टैटिक जीके का क्वेश्चन जो बन जाता है। अब इसके शिलालेखों में क्या बात कही गई है वो देखते हैं। पहले शिलालेख में पशु बलि की निंदा करी गई है, तो इसको आपने याद करना है।
क्वेश्चन आता है, अशोक के किस शिलालेख में भैरी घोष की जगह धम्म घोष की नीति अपनाने की बात कही गई है? यानी युद्ध नीति की जगह पर धर्म नीति अपनाने की बात वो कही गई है अशोक के चौथे शिलालेख में। अगला, अशोक के द्वारा धर्म महामात्रों की नियुक्ति का उल्लेख किस शिलालेख में है? तब आप कहेंगे वो पांचवें शिलालेख में है, जब उसने धार्मिक महामात्रों की नियुक्ति करी। अगला, अशोक के ने किस शिलालेख में आत्मनियंत्रण की शिक्षा दी है? तो वो उसने छठे शिलालेख में उल्लेख किया है। अशोक की तीर्थ यात्राओं का उल्लेख किन शिलालेखों में है? तो अशोक की तीर्थ यात्राओं का उल्लेख सातवें और आठवें दोनों शिलालेखों में किया गया है। अशोक के द्वारा किस शिलालेख में धम्म की व्याख्या करी गई है? देखो, धर्म महामात्रों की नियुक्ति 5 में है, धम्मघोष को अपनाने की जो नीति है वो 4 में है, लेकिन धम्म की जो व्याख्या करी गई है वो उसने अपने शिलालेख नंबर 11 में करी है। ठीक है, कलिंग युद्ध का वर्णन किसमें है? कलिंग युद्ध का वर्णन उसके शिलालेख 13 में है और विदेशी राजाओं का उल्लेख भी 13 शिलालेख में है। तो इन सबको आपने याद करना है, इनको साथ में नोट करते हुए चलें ताकि जब भी आप इस क्वेश्चन को देखें कि पशु बलि की निंदा किसमें है, बाकी के जो इंपॉर्टेंट शिलालेख हैं उनका भी रिवीजन एक कर पाएं। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस कब मनाया जाता है? रिपीटेड क्वेश्चन है, कई बार अलग अलग परीक्षाओं में पूछा गया है। देखिए, राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस ये हर साल 24 दिसंबर को मनाया जाता है। ऑप्शन डी सही आंसर हो जाएगा। 24 दिसंबर 1986 को उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम पारित हुआ था और इसीलिए इस दिन को हम राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, कब से मनाते हैं? एक्ट तो 86 में आ गया था, लेकिन दिन हम 2000 से मनाते हैं। ठीक है, अगर यही क्वेश्चन आ जाए कि विश्व उपभोक्ता दिवस कब मनाते हैं, तो विश्व उपभोक्ता दिवस 15 मार्च को मनाते हैं। ठीक है, राष्ट्रीय वाला 24 दिसंबर और वर्ल्ड कंज्यूमर डे विश्व वाला 15 मार्च। नेक्स्ट है, शिवाजी और जयसिंह के मध्य में पुरंदर की संधि कब होती है? पहला क्वेश्चन तो यही बनता है, पुरंदर की संधि किस किस के बीच में हुई? तब आप कहते हैं शिवाजी और जयसिंह के बीच में होती है। इस संधि के कारण शिवाजी को काफी ज्यादा नुकसान होता है, उनकी छवि को काफी ज्यादा नुकसान होता है, कई सारे किले उनको मुगलों को देने पड़ते हैं। यह जो संधि होती है यह 11 जून 1665 में हुई थी। ऑप्शन सी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक और पुरंदर की संधि अंग्रेजों और मराठाओं के बीच में भी होती है, जिसे 1776 में किया गया था। वो दूसरी पुरंदर की संधि है। उस पुरंदर की संधि को कागज का टुकड़ा कहा था उस समय जो वॉइसरॉय था वॉरेन हेस्टिंग ने, जो गवर्नर था बंगाल का। ठीक है, तो पुरंदर की संधि जो 1776 में हुई अंग्रेज और मराठाओं के बीच में, उसे कागज का टुकड़ा किसने कहा? कागज का टुकड़ा मात्र कहा था वॉरेन हेस्टिंग ने। ठीक है, और ये वाली पुरंदर की संधि किस किस के हुई है? शिवाजी और मुगलों के बीच में, यानी जयसिंह के बीच में।
नेक्स्ट है, साइमन कमीशन के बारे में निम्नलिखित में से विचार करें और सत्य कथन का चयन करें। देखिए, साइमन कमीशन को लेकर के तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, चलिए देखते हैं इनमें से कौन सा वाला स्टेटमेंट सही है। पहला, ब्रिटेन की लिबरल सरकार ने सर जॉन साइमन के नेतृत्व में एक वैधानिक आयोग गठित किया था। साइमन कमीशन आप सभी जानते हैं 1927 में बना था और 1928 में ये भारत आया था। और इसका उद्देश्य क्या था? जो 1919 का मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड एक्ट था उसकी समीक्षा करना था और संवैधानिक सुधारों के बारे में अपनी सिफारिशें देनी थी। देखिए, जब 1919 का एक्ट आया था तो उसमें यह बात कही गई थी कि 10 साल के बाद एक वैधानिक आयोग बनाया जाएगा जो इसकी समीक्षा करेगा। तो वही वैधानिक आयोग था साइमन कमीशन, ठीक है। इस कमीशन का जो गठन होना था वो 10 साल बाद होना था, यानी इसका गठन 1929 के करीब में होना था, लेकिन इसकी स्थापना होती है 1927 में। ऐसा क्यों किया जाता है? क्योंकि 1929 में ब्रिटेन के अंदर चुनाव होने थे, इलेक्शंस वहां पर होने थे और दो ही मेन पार्टियां हैं ब्रिटेन में, एक है लेबर पार्टी और एक है कंजर्वेटिव पार्टी, ठीक है। जो लेबर पार्टी है उसे थोड़ा उदार माना जाता था भारत के प्रति। जब भारत आज़ाद भी हुआ उस समय ब्रिटेन में जो सरकार थी वो लेबर पार्टी की ही सरकार थी। 1927 में उस समय ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पार्टी की सरकार थी। 1929 में चुनाव होने थे और उसके बाद एक वैधानिक आयोग बनना था। कंजर्वेटिव पार्टी को लगा कि यहाँ पर इन्होंने चुनाव जीत जाना है लेबर पार्टी ने, और अगर इनकी सरकार बनी तो ये आयोग अपने सदस्यों का बनाएंगे और वो फिर सारी मांगे भारतीयों की मान लेगा। उसी को देखते हुए कंजर्वेटिव पार्टी ने 2 साल पहले ही इस आयोग का गठन कर दिया था। तो ध्यान रखना, साइमन कमीशन का गठन लिबरल सरकार ने नहीं किया था, कंजर्वेटिव ने किया था, ठीक है। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्योंकि साइमन कमीशन को लेकर के सवाल लगातार आपके पास बनते रहते हैं, ठीक है। साइमन कमीशन के सदस्य जो थे, अध्यक्ष तो इसमें साइमन था, जॉन साइमन, इनके सदस्यों में लेबर पार्टी का एक प्रमुख नेता भी था, उसका नाम पूछा जाता है जिसका नाम था क्लेमेंट एटली। इंपॉर्टेंट इसलिए है ये साइमन कमीशन का सदस्य भी था और आगे चल करके प्रधानमंत्री भी बनता है। जब भारत आज़ाद हुआ यही व्यक्ति प्रधानमंत्री था लेबर पार्टी का, ठीक है। तो सदस्य दोनों के होने थे, लेकिन ज़्यादा जो होने थे वो उस पार्टी के होंगे जिसकी सरकार होगी। तो ये आपका कॉन्सेप्ट अब अच्छे से क्लियर हुआ कि इसका गठन किया किसने था। तो इसका गठन किया था कंजर्वेटिव पार्टी ने, ठीक है। कंजर्वेटिव को ब्रिटेन में टोरी भी कहते हैं, तो इस क्वेश्चन को भी ध्यान रखना कि टोरी सरकार ने किया था। दूसरा, इसका मुख्य उद्देश्य भारत में संवैधानिक व्यवस्था की कार्यशैली का अध्ययन करना था और उसके बारे में सुझाव देना था। ये आपका बिल्कुल सही है, संवैधानिक सुधारों के लिए यहाँ पर आया था, ठीक है। भारत में इसके विरोध को देखते हुए वायसरॉय इरविन ने भारत के लिए डोमिनियन स्टेट्स का दर्जा या उसके ऐलान की यहाँ पर घोषणा करी थी। ये वाला स्टेट भी आपका सही है।
देखिए, साइमन कमीशन संवैधानिक सुधारों के लिए आया था, इसमें सारे के सारे अंग्रेज थे। इसी बात का विरोध किया गया था कि जब इसमें कोई भारतीय ही नहीं है तो वो कैसे यहाँ पर डिसाइड कर सकते हैं कि यहाँ के संवैधानिक व्यवस्था के लिए क्या क्या चीज़ें सही हैं। जब ऐसा विरोध हुआ तो वॉइसरॉय इरविन ने 1928 अक्टूबर में घोषणा करी कि हम भारत को डोमिनियन स्टेट का दर्जा देंगे। हालांकि कब ये दर्जा दिया जाएगा उसके बारे में कोई घोषणा नहीं करी गई। कहा गया बाद में गोलमेज सम्मेलन होंगे, वहां पर चर्चा करी जाएगी। इसी को देखते हुए कांग्रेस ने इसका विरोध किया था। 1928 में जब कांग्रेस का अधिवेशन हुआ तो वहां पर साफ कहा गया कि अगले एक साल के अंदर डोमिनियन स्टेट का दर्जा दिया जाए, उसके बाद हम केवल पूर्ण स्वराज पर ही अपनी मांग को करेंगे अगर नहीं दिया जाता है। अंग्रेजों ने नहीं दिया और 1929 के लाहौर अधिवेशन में कांग्रेस ने फिर किसकी मांग करनी शुरू करी? पूर्ण स्वराज की मांग शुरू करी। तो ये सारी कहानी है जिसे हमने राष्ट्रीय आंदोलन वाली क्लास में पूरा डिटेल में इसको जाना था कि कैसे पूरा घटनाक्रम हुआ और जो जो फैक्ट इसके जुड़े हैं उनको भी कवर किया। तो पहला वाला कथन गलत है, दूसरा और तीसरा यहां पर सही है, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस वर्ष दलितों के लिए डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन यानी दमित वर्ग एसोसिएशन का गठन किया था? पहला क्वेश्चन तो यही हो गया, डिप्रेस्ड क्लास एसोसिएशन यानी डिप्रेस्ड वर्ग एसोसिएशन का गठन किसने किया था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किया था और इसकी स्थापना इन्होंने 1930 में करी थी। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने कहा था कि भगत सिंह जिंदाबाद व इनकलाब जिंदाबाद का एक ही अर्थ है? तो दोनों का मतलब एक ही है, आप भगत सिंह जिंदाबाद कहें या इनकलाब जिंदाबाद कहें, दोनों का अर्थ एक ही है। यह स्टेटमेंट दिया था सुभाष चंद्र बोस ने। ऑप्शन बी सही उत्तर यहां पर होगा। मुगल काल में किसानों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और सही कथन को चुनें। देखिए, मुगल काल के भारतीय फारसी स्रोत किसान के लिए आमतौर पर मुजरियान शब्द का इस्तेमाल करते थे। तो मुगल काल में बेसिकली सवाल यह है किसान को क्या कहा जाता था? किसानों के लिए मध्यकालीन भारत में रैयत भी कहते थे, जिससे संबंधित बात में रैयतवाड़ी व्यवस्था भी आई। किसानों के लिए आसामी भी कहा जाता था और ज़्यादातर मुगल काल में किसानों के लिए मुजरियान शब्द का इस्तेमाल होता था। तो पहला वाला स्टेटमेंट आपका सही है। दूसरा, 17वीं सदी के स्रोत दो किस्म के किसानों की चर्चा करते हैं, एक है खुद काश्त और एक है पाही काश्त। ये भी आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। किसानों की उस समय दो ही किस्में मानी गई हैं, एक आपके खुद काश्त और एक पाही काश्त। पाही काश्त वे खेतीहर थे जो दूसरे गांवों पर ठेके पर खेती करने जाते थे। ये वाला स्टेटमेंट भी आपका सही है। देखिए, जो खुद काश्त होते थे ये वो किसान होते थे जो उसी गांव में रहते थे जहां पर उनकी जमीन है, वहीं पर अपनी जमीनों में काम करते थे, वहीं की जमीनों में काम करते थे। जबकि जो पाही काश्त थे वो ठेके पर काम करने के लिए दूसरे गांवों में जाते थे जहां पर उनकी जमीनें नहीं हैं। इसको आपने ध्यान रखना है, ठीक है। तो तीनों स्टेटमेंट आपके यहां पर सही हो जाएंगे।
नेक्स्ट है, गुप्त वंश के किस शासक को लिच्छवी दौहित्र कहते हैं? लिच्छवी दौहित्र यानी लिच्छवी रानी से उत्पन्न पुत्र, वो किसको कहा जाता है? ये कहा जाता है समुद्रगुप्त को। ऑप्शन सी हमारा सही आंसर होगा। देखिए, जो चंद्रगुप्त प्रथम था, गुप्त साम्राज्य का जो संस्थापक था, इसने लिच्छवी राजकुमारी कुमार देवी के साथ विवाह किया था और उन्हीं का पुत्र था जिसका नाम था समुद्रगुप्त। समुद्रगुप्त का जो प्रयाग अभिलेख है उसमें इसको लिच्छवी दौहित्र कहा गया है, यानी लिच्छवी कन्या से उत्पन्न कहा गया है। तो क्वेश्चन बनता है, लिच्छवी राजकुमारी से शादी किसने करी थी? चंद्रगुप्त प्रथम ने, और उसका पुत्र कौन है? समुद्रगुप्त है। ठीक है, नेक्स्ट है, ब्रिटेन ने संयुक्त राज्य अमेरिका को एक स्वतंत्र देश के रूप में मान्यता किस वर्ष में दी थी? देखिए, अमेरिका ने अपनी स्वतंत्रता की जो घोषणा करी थी वो 4 जुलाई 1776 को कर दी थी, लेकिन ब्रिटेन ने मान्यता कब दी? ब्रिटेन का ही एक उपनिवेश था, ज्यादातर हिस्सों पर ब्रिटेन का ही हिस्सा था। ब्रिटेन ने इनको जो मान्यता दी थी, जब पेरिस की संधि होती है 1783 में, उसी के साथ अंग्रेज सरकार के द्वारा अमेरिका को स्वतंत्रता की मान्यता यहां पर दी गई। तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। हालांकि कुछ जगहों पर 1781 भी दिया गया है, क्योंकि 1781 में ही जो ब्रिटिश कमांडर था यहाँ पर कॉर्नवालिस, उसने यहाँ का जो स्वतंत्रता सेनानी था, जिसको नायक कहते हैं, यहाँ के स्वतंत्रता सेनानी का जॉर्ज वॉशिंगटन, उसके सामने आत्मसमर्पण किया था। वो 1781 में किया था। उसी के साथ अंग्रेजों की हार हो जाती है। कुछ जगहों पर दिया है कि उसी वर्ष अंग्रेजों ने इनको मान्यता प्रदान कर दी, कुछ जगहों पर है कि जो पेरिस की संधि होती है यहाँ पर, उसके साथ इनको आधिकारिक मान्यता मिली। तो ऑफिशियल कहेगा तो 83 और कहेगा कब आजाद हुआ अमेरिका ब्रिटेन से, तब आप 81 को कहेंगे। ठीक है, नेक्स्ट है, नदियों का उत्तर से दक्षिण की ओर सही क्रम क्या होगा? तो देखिए, यहां पर आपको 5 नदियां दी गई हैं, इन नदियों को आपने उत्तर से दक्षिण की ओर लगाना है। सबसे उत्तर में इनमें से कौन सी नदी हो जाएगी? सबसे उत्तर में होती है हमारी चेनाब नदी। चेनाब नदी के बाद उसके नीचे कौन सी नदी है? रावी नदी है। रावी नदी के बाद आप देखेंगे तो नर्मदा नदी पहले है और उसके नीचे है ताप्ती नदी, और फिर एंड में आती है हमारी प्रमुख कावेरी नदी। तो ये इसका सही क्रम है, चेनाब, रावी, नर्मदा, ताप्ती और कावेरी। तो ऑप्शन सी इसका सही उत्तर यहां पर हो जाएगा। बस दो बातें आपको पता होनी चाहिए थी कि चेनाब नदी पहले बहती है, उसके नीचे रावी नदी का स्थल है। ऐसे ही नर्मदा ऊपर है और ताप्ती उसके नीचे है। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्न कथनों पर विचार करें और इनमें से कितने सही हैं वो बताइए। कौन से सही हैं वो नहीं बताना है, कितने सही हैं वो बताना है। पहला, उत्तर दक्षिण गलियारा श्रीनगर को कन्याकुमारी से जोड़ता है, क्या यह सही हो जाएगा? बिल्कुल आपका सही है। जैसा हमने कल जो हमारी क्लास थी भारत के परिवहन तंत्र, सड़क परिवहन के बारे में हमने बात करी थी, उसमें देखा था कि उत्तर दक्षिण गलियारा श्रीनगर से लेकर कन्याकुमारी को जोड़ता है, 3700 किलोमीटर के करीब इसकी कुल लंबाई है। ठीक है। दूसरा, पूर्व पश्चिम गलियारा सिलचर को अहमदाबाद से जोड़ता है, ये आपका गलत हो जाएगा। सिलचर से तो होता है लेकिन अहमदाबाद नहीं, गुजरात के पोरबंदर से वो जोड़ता है। ठीक है, जो पूर्वी पश्चिम गलियारा है, लगभग 3500 किलोमीटर करीब इसकी लंबाई है। तो सेकंड वाला गलत है। तीसरा, सीमा सड़क संगठन 1962 में बनाया गया था, ये भी गलत हो जाएगा, 1960 में बना था BRO। आपको पूछा गया है कितने सही हैं, आपने देखा केवल एक सही है, ऑप्शन ए हमारा सही उत्तर यहां पर हो जाएगा। ठीक है। नेक्स्ट है, मैं यह विचार सहन नहीं कर सकता कि जिस व्यक्ति के पास संपत्ति है वह वोट दे सकता है, लेकिन वह आदमी जिसके पास चरित्र है पर संपत्ति या शिक्षा नहीं है वह वोट नहीं दे सकता। यह किसने कहा था? देखिए जो यह स्टेटमेंट है ये महात्मा गांधी ने कहा था। ऑप्शन सी सही आंसर होगा। महात्मा गांधी ने 1931 में जो उनकी पत्रिका थी यंग पत्रिका, उसमें यह लेख लिखा था। ठीक है। नेक्स्ट है, जल और स्वच्छता सतत विकास के किस लक्ष्य के क्रम में है? देखिए हमने कई बार बात करी है कि संयुक्त राष्ट्र के द्वारा एजेंडा 2030 को तय किया गया है, जिसके तहत 17 विकास लक्ष्यों को निर्धारित किया गया है। उनको नंबरिंग दी गई है कि पहला लक्ष्य यह है, दूसरा यह है, तीसरा यह है, आपको पूछे जाते हैं। मैंने कई बार आपको कहा टॉप 5 टॉप 6 आपको पता होने चाहिए। जो पहला लक्ष्य है, तो पहला लक्ष्य है वो गरीबी उन्मूलन का है। दूसरा जो लक्ष्य है वो भुखमरी को खत्म करने का है। तीसरा जो लक्ष्य है वो अच्छे स्वास्थ्य का है। चौथा जो लक्ष्य है यहाँ पर वो अच्छी शिक्षा का है। क्वेश्चन बनता है शिक्षा कौन से नंबर पे है? चौथे नंबर पे। पांचवा जो लक्ष्य है वो लैंगिक समानता का है और छठा जो लक्ष्य है वो अच्छे पानी का है। तो यहाँ पर स्वच्छ जल की बात कर रहा है, लक्ष्य 6 इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है। नेक्स्ट है, वैदिक काल में अमाजू शब्द किसके लिए प्रयुक्त होता था? देखिए वैदिक काल में वे स्त्रियां जो जीवन भर अविवाहित रहती थी उनके लिए अमाजू शब्द का इस्तेमाल होता था। ऑप्शन ए हमारा सही आंसर होगा। वैदिक काल में जो परिवार का मुख्य होता था उसके लिए कुलप या कुलपु शब्द का इस्तेमाल होता था। समिति का जो सभापति होता था उसके लिए वैदिक काल में ईशान शब्द का इस्तेमाल होता था। इन तीनों को आपने याद करना है। अमाजू कौन होती थी? अविवाहित रहने वाली स्त्रियां। सवाल बन जाता है। तो फ्रेंड्स ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने जीके के 20 इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को यहाँ पर कवर किया, अतिरिक्त तथ्यों के साथ इनको देखा, कहानी की तरह इनको समझने का यहाँ पर प्रयास किया। उम्मीद करता हूँ आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में हमें ज़रूर बताएं। Thank you friends.